हेलो फ्रेंट्स आपका मेरे चैनल में स्वागत है मैं आज आज आपको सबसे आसान तरीके का अलू पराठा की रेस्पीit सेर्व करने जा रहे है। जो की बहुत ही कम समान में और बहुत ही जल्द बन के तियार हो जाता है। इससे आफान तरीका आप लोगों को अलुपराठा का पहने ही मिलेंगे अनटल पानी त्लेंगे तर्सकेसे हमको यह पानी मसल मसल के गूथ लेना है पानी एक बार में एड़ नहीं करेंगे आप देख सकते हैं किस तरह से हम चारो तरफ से इस तरह से मिलाते हुए अच्छे तरीके से आठे को गुथ रहे हैं आप पे आलू पराठा की रेश्पी एक बार जरूर बनाईएगा आप लोगों को बहुत पसंद आएगा और ये बहुत ही जल्द बन जाता है और बिना कोई जहनजट के आप देख सकते हैं अब आठा गुथ के रेडी हो चुका है अब हम इसे साइड में रख देते हैं इधर इस टॉफिंग के लिए हमने एक बड़ा आलू ले लिया है उगला हुआ इसको मैसर से मैस कर लेंगे आप देख सकते हैं अब हम इसमें एक छोटा प्याज को बारी काट के आड़ कर देंगे और एक हरी मीज को भी बारी काट के आड़ करेंगे हरी मीज डालने के बाद इसमें हम बारी कटा हुआ हरा धनिया और टेस्ट के कोडिंग नमक आड़ करेंगे आप देख सकते हैं अब हम इसमें नमक एड़ कर चुके हैं अब इसमें आधा छोटा चमत अजवाइन भी एड़ कर देंगे आप देख सकते हैं अजवाइन भी हमने एड़ कर दिया है अब इन सबी चीजों को अच्छे तरीके से मिला के मैस कर लेंगे अब देख सकते हैं, अब इन सभी चीजों को हम अच्छे तरीके से मिला देते हैं इन सभी चीजों को हमने अच्छे तरीके से मिला लिया है इधर गैस पे हमने तवा चरा के रख दिया है गर्म होने के लिए तबा जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम पराठा बना लेते हैं थोड़ा सा आठा लेंगे और इसका गोल पेरा बनाएंगे आप देख सकते हैं इधर हम इस लोई में थोड़ा सा सुखा आठा लगा लिये हैं अब इसको इस तरफ से चारो तरफ से गोल करेंगे और इसमें हलु वाला स्टॉफिंग डालेंगे आप देख सकते हैं कि इस तरफ से हम इसमें स्टॉफिंग एड़ कर रहा हैं और इसको चारो तरफ से घुमाते हुए उसके मूँग को सील कर देंगे और हलके हाथों से प्रेस करके फिर से इसमें हलका सा सुखा अठा लगा लेंगे और इसको हलके हाथों से ही चारो तरफ से घुमाते हुए इसका पराठा बना लेंगे पराठा बेनने के बाद अब हम इसको तबा पे डाल देते आप देख सकते हैं हमने पराठा को तबापे डाल दिया है अब इसको दुसरे तरफ से भी पलर दे रहा है जब आलो का पराठा पीछे से सीख जाएगा अच्छे तरीके से तब हम इसके उपर से रिफाइन लगाएंगे आप चाहें तो इसके उपर बटर भी लगा सकते हैं पराठा के पीछे तरफ से सीख चुका है अब हम इसके उपर रिफाइन लगा दे रहा हैं आप देख सकते हैं अब हम पराठा को दूसरी तरफ से भी पलर देंगे और अच्छे तरीके से फिर से एक वार रिफाइन लगा देंगे दोना तरफ से पराठा को अच्छे तरीके से चेक लेंगे आलू का पराठा बनके त्यार है खाने के लिए आप इस आलू के पराठा की रेश्पी को बनाईए और खाईए अगर आपको इस रेश्पी पसंद आए तो पिलीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें और कमेंट करना न भूले थैंक यू